MunshiPremchand. MunshiPremchand उर्दू के मशहूर नावल निगार और अफसाना निगार हैं। उनका असली नाम धनपत राय है, लेकिन अदबी दुनिया में प्रेमचंद के नाम से मशहूर हैं। वो 1880 में मुंशी अजायब लाल के यहाँ जिला वाराणसी मिर्जापुर के गांव लम्ही में पैदा हुए। उनके दादा गांव के पटवारी और वालिद एक डाक खाने में क्लर्क थे। प्रेमचंद एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखते थे। आपने तकरीबन सात आठ बरस फारसी पढ़ने के बाद अंग्रेजी तालीम शुरू की। पंद्रह साल की उम्र में शादी हो गई। एक साल बाद वालिद का इंतकाल हो गया। इस वक्त आठवें जमात में पढ़ते थे। पूरे घर बार का बोझ आप पर ही पड़ गया। फिक्र मुआश ने ज्यादा परेशान किया तो लड़कों को बतौर उस्ताद पढ़ाने लगे और मैट्रिक पास करने के बाद महकमा तालीम में मुलाजिम हो गए। इसी दौरान में बी ए की डिग्री हासिल की। MunshiPremchand उर्दू के मशहूर नावल निगार और अफसाना निगार हैं। उनका असली नाम धनपत राय है, लेकिन अदबी दुनिया में प्रेमचंद के नाम से मशहूर हैं। वो 1880 में मुंशी अजायब लाल के यहाँ जिला वाराणसी मिर्जापुर के गांव लम्ही में पैदा हुए। उनके दादा गांव के पटवारी और वालिद एक डाक खाने में क्लर्क थे। प्रेमचंद एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखते थे। आपने तकरीबन सात आठ बरस फारसी पढ़ने के बाद अंग्रेजी तालीम शुरू की। पंद्रह साल की उम्र में शादी हो गई। एक साल बाद वालिद का इंतकाल हो गया। इस वक्त आठवें जमात में पढ़ते थे। पूरे घर बार का बोझ आप पर ही पड़ गया। फिक्र मुआश ने ज्यादा परेशान किया तो लड़कों को बतौर उस्ताद पढ़ाने लगे और मैट्रिक पास करने के बाद महकमा तालीम में मुलाजिम हो गए। इसी दौरान में बी ए की डिग्री हासिल की।